अगली खबर 36 गड़ से आ रही है जहां कांकेर के भानू प्रताप पुर विकास खंड के प्रीमेट्रिक बालक छात्रावास से लगतार असु विधाओं को लेकर शिकायते आ रही हैं लेकिन इस और शासन प्रशासन का ध्यान ही नहीं क्या है यह सब देखकर भी प्रशासन कुमकर्णिय नीन सो रहा है पूर में यहां अधिक्षक के द्वारा बच्चों को सड़े गले चावल वर सबजी खिलाने के मामले को उठाया गया था जिस पर आस्त कारवाई नहीं हुई है जिहां आपको बतादे कि चात्रवास अधिक्षक हमीशा नदारद रहते हैं वहीं बच्चों का कहना है कि हमें पूरी तरह से सुविधा नहीं मिल पा रही है हम्हें समय पढ़ नाश्ता भी नहीं दिया जाता है क्योंकि चात्रवास अधिक्षक ही यहां नहीं रहते वह हमीशा नदारद रहते हैं जिसके चलते यहां के जो सफाई, कर्मी और चप्रासी के भरोसे चात्रवास संचालित होता है जिससे हमें तमाम सुविधाओं से वंचित होना पड़ता है इस संबन में हमने कई बार चात्रवास अदिक्षक को भी अवगत करवाया लेकिन आज तक तमाम सुविधाओं नहीं मिल पार ही है जिससे सभी बच्चों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है ऐसे ही लेटेस्ट पर पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइज शेर और सुप्स्क्राइब करें धन्यवाद